हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए बहुत ही कमाल के kitchen tips लेकर आई हूँ जो मेरे रोज़ काम आती है। उम्मीद है कि ये आपके भी बहुत काम आने वाली है। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आप हर वीडियो देख सकें। तो हम जब भी बाहर से दही लाते हैं तो इस तरह का कप रहता है तो इसे हम फेंक देते हैं। तो आज मैं आपको बताऊंगी कि ये कप आप फेंके नहीं, बहुत ही यूजफुल है। तो इसे हम दही इस्तेमाल करने के बाद धो लेंगे। अब इसमें आप ये छोटी-छोटी चीज़ जो होती है जैसे कि नेल कटर, सेलो टेप, इस तरह के छोटे-छोटे जो आइटम्स होते हैं, फेविक्विक, आपके जितने भी छोटे आइटम्स हैं, चाबी, तो इधर-उधर रखे रहने की वजह से मिल नहीं पाते हैं। तो इस तरह से आपके सारे सामान एक जगह पे रहेंगे और ये ऑर्गेनाइज भी दिखेंगे। तो इस तरह से आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये टिप्स आपको कैसी लगी बताइएगा ज़रूर मुझे कमेंट करके। मेरी जो अगली टिप्स है वो है कैंची को लेकर। तो इस तरह का स्टील का हम स्कॉच ब्राइट ले लेंगे। तो देखिए मैं नया खोल रही हूँ, स्कॉच ब्राइट इस तरह से लेंगे और हमारी जो चाकू की धार है वो इस्तेमाल करते करते वो कम हो जाती है और इसे कट नहीं पाता है। कैंची की धार भी इस तरह से कम हो जाती है, तो आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। इस तरह से आप चाकू पे चला दीजिए तो आपकी धार वापस आ जाएगी। आप देखेंगे कि आपकी धार वापस आ गई है। तो देखिए हमारा चाकू एकदम शार्प हो गया। अब कैंची पे भी हम इसी तरह से चला देंगे, दोनों साइड से हमें चलाना है। एक तरफ से हो गया, अब दूसरी तरफ से भी इस तरह से आप रगड़ दें हल्का हल्का, ज़्यादा जोर नहीं लगाना है। तो देखिए हमारी कैंची भी एकदम शार्प हो गई है। मैं इसे आपको काट के दिखाती हूँ। देखिए कितनी आसानी से कट जा रही है। तो इस तरह से आप धार को वापस ला सकते हैं घर में बिना खर्च किए हुए। तो ये टिप्स आपको कैसी लगी कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। उम्मीद है कि ये टिप्स आपको अच्छी लगी होगी। मेरी जो अगली टिप्स है वो है कोई भी रिफाइन या सफोला का पैकेट हम भी जब भी बाज़ार से लाते हैं तो इस तरह से काट के हम उसे किसी डब्बे में डाल देते हैं इस तरह से। तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि इस डब्बे में आप रिफाइन को डाल दें, रिफाइन या तेल जो भी आप लाते हो। उसके बाद अक्सर हम क्या करते हैं कि इस पैकेट को फेंक देते हैं डालने के बाद, लेकिन ऐसा आप नहीं करें। इसमें कुछ तेल या रिफाइन रह जाते हैं तो इस तरह से आप कुछ देर आप इसको छोड़ दें। इसी तरह से आधा घंटा छोड़ देंगे तो तेल आपका एक जगह इकट्ठा हो जाएगा, जम जाएगा। तो इस तरह से आप वापस से फिर तेल को डब्बे में डाल दें तो आपका तेल भी बर्बाद नहीं होगा। तो ये टिप्स आपको कैसी लगी बताइएगा ज़रूर। मेरी जो अगली टिप्स है वो नींबू को लेकर है। जब भी हम मार्केट से ज़्यादा मात्रा में नींबू लाते हैं तो वो सूखने लग जाते हैं, ऊपर का इसका परत जो है वो कड़ा होने लग जाता है। तो इस तरह से हम एक प्लास्टिक लेंगे, कोई भी आप प्लास्टिक ले सकते हैं, उसमें नींबू को हमें डाल देना है इस तरह से और इसे हल्का हमें इस तरह से बांध देना है। और बांधने के बाद आप चाहे तो फ्रिज में भी पंद्रह दिन तक स्टोर कर सकते हैं या बाहर भी आप अगर इसे वन वीक तक छोड़ देते हैं तो आपका नींबू ख़राब नहीं होगा। तो ये टिप्स कैसी लगी बताइएगा ज़रूर। अगर पसंद आई हो तो फैमिली फ्रेंड में शेयर कर दीजिएगा। Bye bye.